Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanyu IAS. A very warm welcome all of you in this session. और स्टूडेंट आज यहाँ पे हम पीपीएससी के लिए हमारा पीवाईक्यू सेशन स्टार्ट करेंगे, राइट। तो क्वेश्चन नंबर 40 से हम स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट, ठीक है। इससे पहले वाले जो क्वेश्चंस हैं वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है जी, ठीक है जी। तो क्वेश्चन नंबर हम करते हैं यहाँ पे 40 स्टार्ट, ठीक है जी, ओके। तो क्वेश्चन पढ़िए बच्चे, क्वेश्चन पढ़िए। हाँ जी, तो क्वेश्चन है स्टूडेंट हमारा सोशल सर्विसेज पे क्वेश्चन है ये हमारा। कहता है which of the following categories of borrowers are eligible, ठीक है, for taking benefits of priority sector lending under the weaker section category. See here student, हमारे बैंकिंग सेक्टर के अंदर आपका आरबीआई की कुछ गाइडलाइंस हैं जिनके अंडर स्टूडेंट आपको जो बैंक है उसको कुछ जो अपना अमाउंट है, एक पर्टिकुलर अमाउंट जो होता है वो अमाउंट ऑफ लोन जो है, ठीक है, कुछ परसेंटेज जो है वो हमेशा प्रायोरिटी सेक्टर में ही आप क्या कर सकते हो, उनको आप दे सकते हो, मतलब कि आप लेंड कर सकते हो, ठीक है। प्रायोरिटी सेक्टर को ही आप क्या कर सकते हो, वो वाला जो लोन है वो आप इशू कर सकते हो, ठीक है, आप दे सकते हो। प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग इसको बोला जाता है स्टूडेंट, ठीक है। ये आरबीआई के थ्रू आरबीआई जो है वो टाइम टू टाइम अपनी गाइडलाइंस को थोड़ा अपडेट भी करता रहता है और हर बैंक के लिए अलग अलग है स्टूडेंट। कॉरपोरेट बैंक्स जो हैं हमारे, जो हमारे रूरल बैंक्स हैं या हमारे नाबार्ड से रिलेटेड जो बैंक्स हैं या हमारे जो जितने भी हमारे कोऑपरेटिव बैंक्स हैं, फॉरेन बैंक्स हैं, ठीक है, तो उन सब के लिए अलग अलग गाइडलाइंस हैं, ठीक है, कि कितना परसेंट का या जित-, कितना अमाउंट जो है वो आपको प्रायोरिटी सेक्टर को देना है, ठीक है जी, प्रायोरिटी सेक्टर में। अच्छा, तो प्रायोरिटी सेक्टर में आते कौन-कौन से हैं ये हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो पहला कहता है स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स, दूसरा है self help group. Self help groups कौन से होते हैं आपको पता होगा, एसएचजी के बारे में आपने ज़रूर पढ़ा होगा थोड़ा बहुत तो, ठीक है, okay. Beneficiaries of differential rate of interest scheme. Next है हमारा distressed farmers indebted to the non institutional lenders. Next है हमारा minority community such as notified by the, जो भी माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ हैं जिनको नोटिफाई किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे हमें बतानी है। तो बताइए स्टूडेंट आपकी करेक्ट स्टेटमेंट क्या है यहाँ पे बताइए। हाँ जी, करेक्ट स्टेटमेंट बताओ बच्चे, बताओ करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है इसमें।
तो करेक्ट स्टेटमेंट जो है वो सारी हैं स्टूडेंट यहाँ पे डी, सारे सेक्शंस जो हैं they all lie in the, they all lie in the priority sector lending, they all lie in the priority sector lending. ठीक है जी, सारे के सारे हमारे प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के अंदर इंक्लूडेड है। ठीक है, सभी वीकर सेक्शंस हैं student, small and marginal farmers, beneficial और differential rate of interest scheme, ये भी हमारी उन्हीं के लिए है। डिस्ट्रेस्ड फार्मर्स, ठीक है, जो नॉन इंस्टीट्यूशनल लेंडर्स जो हमारे you know बनिए वगैरह होते हैं, जो मतलब you know, अ, जो बहुत ही हाई इंटरेस्ट रेट पे लोन्स देते हैं, ठीक है, उनको, उनसे उनके लिए माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ जो होती हैं उनको जैसे ही नोटिफाई किया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से, जो जो भी कम्युनिटीज़ हैं तो उन सबको हम प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के अंदर रखते हैं। ठीक है, या जिनको हम under the weaker section category में वो लाई करते हैं। ठीक है, और इनके अंडर इनको लोन दिया जाता है। ठीक है, ओके, तो फोर्टी फाइव वन नंबर क्वेश्चन पढ़िए स्टूडेंट। हाँ जी, कहता है which out of the following sets of industries is not the part of, which out of the following sets of industries is not the part of the eight core industries. आपको पता होना चाहिए स्टूडेंट, हमारा जो कोर सेक्टर है उसमें एट हमारी कोर इंडस्ट्रीज है। कोई स्टूडेंट मुझे कमेंट करके बता सकता है कि कौन कौन सी हैं? बताओ कौन कौन सी हैं? हाँ जी, कमेंट करके कोई बता सकता है हमारी एट कोर इंडस्ट्रीज कौन कौन सी हैं? ठीक है, जो बेस होता है स्टूडेंट, जो मतलब इकोनॉमी का बेस है, जिनके बिना हमारी इकोनॉमी नहीं चल सकती, बिल्कुल नहीं, इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ पॉसिबल ही नहीं है। तो इन सब, इस सब में पहला ऑप्शन कहता है coal, crude oil and natural gas, दूसरा कहता है steel, cement and electricity, third option है coal, natural gas, refinery products, and fourth option है mining, metallurgical operations and pharmaceuticals. तो बताइए इसमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है हमारा? हाँ जी, बताओगे आप? जल्दी से बताओ बच्चे कौन सा इसमें से करेक्ट ऑप्शन है। ऐसे फटाफट आंसर देते जाना अब आपको, है ना। अब तो I think so कि आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो गई होगी अब तक तो। बताओ। हाँ जी, तो इसमें से करेक्ट ऑप्शन जो है वो that is our D, जो पार्ट नहीं है, mining, metallurgical operations and pharmaceutical, ये जो है हमारी तीनों that are not the part of eight core industries. तो एट कोर इंडस्ट्रीज कौन कौन सी हैं स्टूडेंट, कोई बता सकते हैं? तो चलो एक एक करके देखते हैं। तो फर्स्ट वन is our, लिखिए स्टूडेंट लिखिए, पहली है हमारी सीमेंट इंडस्ट्री, ठीक है, सीमेंट इंडस्ट्री। दूसरी बताओ, दूसरी बताओ बच्चे, दूसरी है हमारी कोल, ठीक है। Third one is our crude oil, वो तो ऊपर लिखी हुई थी, है ना, ठीक है। और बताओ, और बताओ, natural gas, fourth one is our natural gas.
हाँ जी, और बताइए, fifth one is our, fifth one कौन सी होगी हमारी? Refinery products. और बताओ, sixth one is our, sixth one is our steel, seventh fertilisers. हाँ जी, एट्थ बताओ, लास्ट वन रहेगी, जल्दी से बता दो। Last one is our electricity. तो ये हमारी एट कोर इंडस्ट्रीज हैं स्टूडेंट, इन जिनको आपको याद रखना है हमेशा, जिन पे बहुत बार क्वेश्चन बनते हैं। First one is our cement, second one is our coal, third one is our crude oil, fourth is natural gas, fifth one is our refinery product, sixth is steel, seventh is fertilisers, eighth one is our electricity. हाँ जी, क्लियर आपको? तो ये एट कोर इंडस्ट्रीज हैं स्टूडेंट हमारी। टेक्सटाइल हो गया, माइनिंग हो गया, फार्मास्यूटिकल्स हो गया, they are not our core industries. ठीक है, ये हमारी आठ, अ, कोर इंडस्ट्रीज हैं, इनके बिना आपका इकोनॉमी का बेस नहीं है। ऑब्वियसली स्टूडेंट कंस्ट्रक्शन करने के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए सीमेंट चाहिए, स्टील चाहिए आपको, ठीक है। आपका ऑटोमोबाइल जो इंडस्ट्री है that is require our coal, crude oil, natural gas, refinery products, right, yes और नो। और आ, जो हमारी, अ, एग्रीकल्चर है वो फर्टिलाइजर्स के बिना विदाउट पॉसिबल नहीं है, और इलेक्ट्रिसिटी तो इसके बिना तो कोई भी इंडस्ट्री चल ही नहीं सकती, राइट। तो ये एट कोर इंडस्ट्रीज हैं स्टूडेंट जो हमारे लिए बहुत ही इसेंशियल है हमारी इकोनॉमी के लिए। अब ये बात क्लियर हुई तो I think so कि अब अगर क्वेश्चन आया तो आप इसको गलत बिल्कुल नहीं करोगे। D option is our not the part of eight core industries in the India. Clear है बच्चे, यस और नो? तो आगे बढ़े, ठीक है जी, तो आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, तो 42 नंबर क्वेश्चन पढ़ो बच्चे। कहता है which out of the following has been categorised as a domestic systematically important bank DSIB as per the recent report of RBI. ये उस टाइम की करंट न्यूज़ है स्टूडेंट, करंट अफेयर की न्यूज़ है, ठीक है। अच्छा, कौन कैटेगराइज नहीं है as a domestic systematically important bank, DISIB के कैटेगरी में लाई नहीं करता है। पहला कहता है आईसीआईसीआई बैंक, दूसरा कहता है Punjab National Bank, third one is Axis Bank, Kotak Mahindra Bank. बिल्कुल बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, ये तीनों ही हमारे DSIB में लाई करते हैं except ICICI bank. So correct option is our A, ICICI bank.
ठीक है, ओके, क्लियर आपको ये बात? ओके बच्चे, लो जी मूव करते हैं 43 नंबर क्वेश्चन पे। ओके, तो 43 नंबर क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कीजिए। सबसे पहले स्टूडेंट स्टेटमेंट इनकरेक्ट पूछिए इसने, तो इनकरेक्ट पूछिए तो आप बताओ क्या था, which of the following is incorrect with respect to payment bank and the small finance bank. Banking sector के अंदर स्टूडेंट आपको डिफरेंस जरूर पता होना चाहिए, what is the difference between corporate bank, ठीक है, वर्सेस कमर्शियल बैंक। जैसे कि पंजाब महाराष्ट्र जो बैंक है that is our corporate bank. Commercial bank में कौन कौन से आते हैं, जैसे कि हमारा S B I, P N B, they are commercial bank. ठीक है, ये समझ में आई बात। दूसरा आपको पता होना चाहिए पेमेंट बैंक के बारे में। पेमेंट बैंक के ऊपर बहुत क्वेश्चन आते हैं, versus small finance bank, small finance bank, ठीक है, पता होना चाहिए आपको। बैंकिंग सेक्टर जो चैप्टर है that is very important for our economy. ठीक है, बैंकिंग सेक्टर अच्छे से ये चैप्टर जो है वो आप बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए स्टूडेंट। बैंकिंग सेक्टर जो है वो इकोनॉमी का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है स्टूडेंट। बैंकिंग सेक्टर आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। तो स्टेटमेंट पढ़िए बच्चे, हाँ जी पढ़ो। कहता है payment banks can accept deposits but have to keep the customer balance below 1 lakh rupees whereas there is no such restriction on the small finance bank. कहता है जो हमारा पेमेंट बैंक है वो डिपॉजिट्स एक्सेप्ट कर सकता है बट अपने कस्टमर का जो बैलेंस है वो 1 लाख से उसको कम रखना है, बट ऐसी कोई लिमिटेशन नहीं है स्मॉल फाइनेंस बैंक पे, वो कितना भी पैसा जो है वो डिपॉजिट में रख सकता है कस्टमर्स का। दूसरी बात कहता है, कहता है payment bank can not give loan. कहता है जो पेमेंट बैंक है वो लोन नहीं दे सकता, ना ही क्रेडिट कार्ड इशू कर सकता है, बट स्मॉल फाइनेंस बैंक जो है वो क्रेडिट कार्ड भी इशू कर सकता है और लोन भी दे सकता है। थर्ड स्टेटमेंट में कहता है, कहता है mobile companies, mobile companies and supermarket chain, जितनी भी हमारी सुपरमार्केट चेन होती है जैसे कि जियो, जियो आपके, अ, वो होते हैं शॉप्स होती हैं, या रिलायंस जो आप जाती हो ना रिलायंस सुपरमार्केट के अंदर आप शॉपिंग करने, जियो सुपरमार्केट के अंदर आप शॉपिंग करने, उनकी बात कर रही है। तो supermarket chain owned and controlled by the residents are allowed to become eligible promoters for the payment bank, but this is not true for the small finance bank. कहता है जो पेमेंट बैंक है वहाँ वो एलिजिबल हैं ठीक है, कि वो उनके प्रमोटर्स बन सकते हैं बट स्मॉल फाइनेंस बैंक के नहीं बन सकते। दूसरा कहता है payment bank can not sell, कहता है पेमेंट बैंक सेल नहीं कर सकती, क्या म्यूचुअल फंड नहीं सेल कर सकती, इंश्योरेंस नहीं कर सकती, पेंशन फंड स्कीम नहीं कर सकती, बट स्मॉल फाइनेंस बैंक जो है वो हर चीज़ को सेल कर सकती है, म्यूचुअल फंड को सेल कर सकती है, इंश्योरेंस को कर सकती है, पेंशन फंड को कर सकती है। तो अब आप मुझे यहाँ से इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछिए बच्चे, इसने इनकरेक्ट पूछिए इसने, मैं पहले बता रही हूँ आपको, क्वेश्चन गलत मत कर देना, इनकरेक्ट पूछिए इसने, ठीक है। तो आप बताओ कौन सी स्टेटमेंट इसमें से इनकरेक्ट है। क्वेश्चन गलत नहीं करना बच्चे, मैं बता रही हूँ पहले ही आपको, क्वेश्चन गलत नहीं करोगे। हाँ जी बताओ, हाँ जी कौन सा क्वेश्चन इनकरेक्ट है हमारा? तो डी ऑप्शन पे देखिए स्टूडेंट, डी ऑप्शन देखिए, कहता है payment bank can not sell mutual fund and insurance and pension fund but small finance can. नहीं, वो कर सकता है स्टूडेंट, सेल तो वो कर ही सकता है, सेल करने में उसको क्या दिक्कत है। पेमेंट बैंक जो है वो म्यूचुअल फंड, इंश्योरेंस और पेंशन फंड तीनों को सेल कर सकता है वो, ठीक है, जैसे कि हमारा स्मॉल फाइनेंस बैंक होता है, ठीक है। ये यहाँ पे इनकरेक्ट है, बाकी सारी स्टेटमेंट्स करेक्ट ही हैं हमारी। स्टेटमेंट दोबारा पढ़ो, कहता payment bank can accept deposit, बिल्कुल कर सकता है, बस उसको अपनी पेमेंट जो कस्टमर का बैलेंस है वो वो एक लाख से नीचे रखेगा, बट जो स्मॉल फाइनेंस बैंक है इसके ऊपर कोई लिमिटेशन नहीं है वन लाख की। पेमेंट बैंक जो है वो can not give loan and issue credit card. हाँ, पेमेंट बैंक जो है वो आपको क्रेडिट कार्ड नहीं दे सकता बच्चे कभी भी, स्मॉल फाइनेंस आपको क्रेडिट कार्ड दे सकता है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट बात करता है, कहता है mobile company and supermarket chain owned and controlled by resident are allowed to become eligible promoters for the payment bank. बिल्कुल वो एलिजिबल होते हैं प्रमोट करने के लिए, बट ये स्मॉल फाइनेंस के केस में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। जितने भी हमारे ये मशीन्स नहीं होती, स्वाइप मशीन होती है, ये सब कुछ, इनको पेमेंट बैंक ही ज़्यादातर वो कर रहा होता है, एक्वायर करता है, ठीक है। ओके, तो payment bank can not sell mutual fund, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, वो सेल कर सकता है, म्यूचुअल फंड्स को भी कर सकता है, ठीक है जी। ओके, हाँ जी, फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन पढ़ो बच्चे। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन भी, सारे क्वेश्चन बैंकिंग सेक्टर से हैं स्टूडेंट, सारे क्वेश्चन आप देखो, जब से हमने forty, I think forty two number question से हमने शुरू कर रखा है इसको, सारे क्वेश्चन नहीं फोर्टी नंबर क्वेश्चन से शुरू किया, किया बच्चे, लगातार जो है वो आगे सब के सब बैंकिंग सेक्टर से ही क्वेश्चन है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हमारी इकोनॉमी से ही क्वेश्चन है सारे के सारे। इकोनॉमी के अलग अलग पिलर्स जो हैं हमारे, जैसे पहला पिलर जो है वो हमारा जीडीपी और जो हमारा बेसिक है, सेकंड हमारा बैंकिंग सेक्टर का जो पिलर है, उन्हीं की यहाँ से वहीं से क्वेश्चन आए हुए हैं डायरेक्ट। अच्छा, स्टेटमेंट पढ़ते हैं, कहता है consider the following pairs about non performing asset. ये स्टूडेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, this is very important question student. I think so कि ये रिपीट होने वाला क्वेश्चन है नॉन परफॉर्मिंग एसेट के बारे में। कहता है consider the following pairs of non performing assets NPA classification in India with their descriptions. ठीक है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट एनपीए जो है वो यहाँ पे बात कर रहा है विद their descriptions. ठीक है, ओके, तो देखिए पहला सब स्टैंडर्ड एसेट्स, पहले वो बात करता है सब स्टैंडर्ड एसेट की। कहता है सब स्टैंडर्ड एसेट क्या चीज़ होती है, asset which have remained NPA. Non performing asset का मतलब ये होता है स्टूडेंट कि मान लीजिए आपने लोन लिया बैंक से, ठीक है, आपको 90 डेज बाद या तो आप आपके 90 डेज निकल गए स्टूडेंट, ठीक है, ना तो आपने इंटरेस्ट पे किया ना आपने प्रिंसिपल अमाउंट वापस किया, मतलब कि आपने लोन ले लिया बैंक से, ठीक है। अभी बैंक के लिए जो लोन होता है स्टूडेंट वो हमारे लिए डेट होता है, बट बैंक का वो क्या होता है, एसेट होता है। ठीक है, एक चीज़ समझो आप बैंकिंग सेक्टर में एक चीज़ समझो, बहुत ही बेसिक से कॉन्सेप्ट है स्टूडेंट, ये बात पता होना चाहिए आपको। जब आप सिंपल सिंपल लैंग्वेज में समझाती हूँ, जब आप पैसा, जब आप अपनी मनी जो है उसको एक बैंक अकाउंट के अंदर आप सेव करते हो तो वो आपके लिए क्या है बच्चे, वो आपके लिए है एसेट। वो आपके लिए क्या है, एसेट, वो आपका एसेट है बच्चे। बट बैंक के लिए वो क्या है, लायबिलिटी। क्योंकि बैंक को कब जब भी आपकी डिमांड होगी, ठीक है, उसको बैंक को इमीडिएटली आपको वापस करना है। वो बैंक में पड़े जरूर है, जैसे आपके, जैसे मेरे, मेरा बैंक अकाउंट है ना, उसमें मेरी, मेरी जो, मेरा जो सेविंग है वो उसके अंदर पड़ी है, बट मैं जब चाहूँ मैं उसको बैंक से निकाल सकती हूँ। ठीक है, क्यों? क्योंकि वो मेरा एसेट है, बैंक की वो लायबिलिटी है, है ना, बैंक के ऊपर लायबिलिटी है। ठीक है, दो वर्ड्स को समझो, एसेट एंड लायबिलिटी। सेम चीज़ स्टूडेंट, जब बैंक आपको लोन देता है, जब बैंक आपको लोन देता है तो वो बैंक का एसेट है, ठीक है, हमारी लायबिलिटी है, हमें उसको कभी ना कभी वापस करना ही है। आपने 2 साल के लिए लोन लिया, आपने साल के लिए लोन लिया, आपने 6 महीने के लिए लिया, आपने प्रिंसिपल इंटरेस्ट बेस पे लिया हुआ है, तो आपको देना ही देना है। ठीक है, ये बात आपको क्लियर हुई। तो आपकी लायबिलिटी है लेकिन बैंक के लिए वो क्या है, एसेट है। तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट का मतलब होता है कि स्टूडेंट ऐसा एसेट जिसको लोन, लोन की फॉर्म में किसी को दिया गया, ठीक है, बट अब जो है ना तो उससे इंटरेस्ट आ रहा है, वो बंदा ना तो आपको इंटरेस्ट पे कर रहा है उसके ऊपर, ना ही उसने वो प्रिंसिपल अमाउंट जो है वो आपको वापस दिया। मतलब कि किसी बंदे ने लोन लिया बैंक से, मान लीजिए कोई बैंक है यहाँ पे, कोई एक्स बैंक है, उससे आपने वन लाख रुपीज़ क्या लिए, लोन लिया। अब उस वन लाख के ऊपर आपको इंटरेस्ट पे करना था, इंटरेस्ट के साथ उसको पे करना था, या मान लो आपने अपने वन मंथ बाद आप उस पर डेली, आप मंथली जो है वो आप उस पर ई एम आई पे कर रहे हो, या आप, आप मतलब कुछ इंटरेस्ट आप पे कर रहे हो, ठीक है। ना तो आपने प्रिंसिपल अमाउंट वापस किया वन लाख रुपीज़, ठीक है, और ना ही आपने इंटरेस्ट पे किया, कुछ नहीं पे किया आपने, लोन लिया और आपने, आप डिफॉल्टर हो गए एक हिसाब से, ठीक है। तो वो जो एसेट है स्टूडेंट, वो बैंक, उसको बोलते हैं हम non performing asset. Non performing asset मतलब कि वो परफॉर्म नहीं कर रहा बच्चे, नॉन परफॉर्मिंग एसेट, ठीक है। मैं यहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा इकोनॉमिकल टर्म्स यूज़ नहीं कर सकती बच्चे, because P Y Q है ये, ठीक है। तो बस मुझे सिंपल सिंपल समझाना है आपको, ठीक है, कोई क्लास नहीं चल रही यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, उसके अंदर भी क्या होता है ना स्टूडेंट, जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट है उसको भी आगे जो है वो क्लासीफाई किया गया है, ठीक है, उसको आगे क्लासीफाई किया गया है। पहला जो क्लासिफिकेशन है that is our sub standard asset. पहला वो क्लासिफिकेशन करता है सब स्टैंडर्ड एसेट। इसका मतलब क्या है, asset which have remained NPA for the period less than और इक्वल टू ट्वेल्व मंथ, मतलब कि बारह महीने तक, मतलब कि कुल मिला के एक साल तक, एक साल तक वो एनपीए में है या उससे कम में वो नॉन परफॉर्मिंग है, मतलब एक साल तक उस बंदे ने ना तो वो प्रिंसिपल अमाउंट वापस किया और ना ही उस पर कोई इंटरेस्ट वापस किया, एक साल हो गया। उस एसेट को हम किस कैटेगरी में लाई करते हैं, सब स्टैंडर्ड एसेट के अंदर हम उसको लाई करते हैं, ठीक है। Remained NPA for the period less than और इक्वल टू द ट्वेल्व मंथ, मतलब कि या तो एक साल से कम हो सकता है या पूरा एक साल हो गया उस पर कोई भी एक्शन नहीं है, मतलब कि वो परफॉर्म ही नहीं कर रहा है, ठीक है, बैंक को कुछ नहीं मिल रहा, ना वो अमाउंट वापस आया और ना ही उस पर कोई इंटरेस्ट वापस आया, कुछ नहीं आया। नेक्स्ट है student doubtful asset. Doubtful asset का मतलब होता है asset which have remained in the sub standard category for a period of twelve month. अगर मान लो उसको पूरा ही एक साल हो जाए तो एक साल के बाद बैंक जो है वो उसको डाउटफुल एसेट में कैटेगरी में लाई करता है, मतलब कि अब बैंक को शक है कि भाई एक साल हो गया है, अब नहीं लगता कि ये बंदा जो है वो आपको लोन वापस करेगा या इस पे कोई भी वो इंटरेस्ट देगा, अब तो ये जो है वो डाउटफुल उसके ऊपर एसेट के ऊपर आ चुका है।
की कैटेगरी में ये आ चुका है। फिर होता student third one is a loss asset. Loss asset का मतलब क्या है? Asset which are considered uncollectibly और for and of such little value that there is continuous as a bankable, bankable asset is not warranted although there may be some salvage और recovery value। मतलब कि ऑलमोस्ट लॉस हो चुका है, ठीक है, उसको कलेक्ट नहीं किया गया वापस से, ठीक है, and there are such little value that there continuous as a bankable asset is not warranted although there is, हो सकता है कि आप थोड़ा बहुत रिकवर कर लो वहाँ पे, मतलब you know उसके घर पे जाके कुछ कुछ रिकवरी आप कर लो, बट ऑलमोस्ट जो आपका एसेट है वो लॉस हो चुका है, ठीक है, तो उसको हम लॉस एसेट में कैटेगरी में रख देते हैं, ये उसने स्टेटमेंट में बोला है, ठीक है। अब इसने बोला है कि यहाँ पे आप मेरे को करेक्ट पेयरिंग बताइए कि जो ऊपर मैंने तीन आपको डेफिनेशन दी, लॉस एसेट की, सब स्टैंडर्ड की और मैंने डाउटफुल एसेट की, इन तीनों में से कौन सी पेयरिंग जो है वो सही है, करेक्ट है, ये उसने पूछा है क्वेश्चन नंबर 44 के अंदर। हाँ जी बताओ जी। तो तीनों स्टेटमेंट स्टूडेंट यहाँ पे सही है हमारी, तीनों स्टेटमेंट जो है वो सही हैं। सब स्टैंडर्ड मतलब कि लेस और इक्वल टू 1, uh, ईयर, उसको हम सब स्टैंडर्ड एसेट में लाई करेंगे। और जो डाउटफुल है that means 1 year हो चुका है आपका, कंप्लीट है, ठीक है, वो उससे लेस बिल नहीं है। और लॉस एसेट का मतलब कि ऑलमोस्ट लॉस हो ही चुका है, थोड़ी बहुत वैल्यू जो है वो आप रिकवर कर सकते हैं। मान लो आपने 1 लाख रुपए किसी को लोन दिया, एक बैंक ने 1 लाख रुपए लोन दिया और उसमें से 10,000, 20,000 में भी आप रिकवर कर पाओ, बाकी तो आपका ऑलमोस्ट लॉस हो ही चुका है। क्लियर है ये बात आपको? ठीक है जी, ओके ओके, ठीक है। तो 45 नंबर यहाँ पे क्वेश्चन जो है उसको आप डिस्कस कीजिए। हाँ जी, 45 नंबर क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस कीजिए। कहता है which among the following is the objective of the cheque, cheque, cheque truncation system CTS introduced by the RBI. RBI ने सीटीएस सिस्टम इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, ये आपने बैंकिंग सेक्टर में पढ़ा होगा। Cheque truncation system CTS introduced by RBI, तो इस पे आ, आ, उन्होंने क्वेश्चन पुट किया है बच्चे। हाँ जी, तो बताइए करेक्ट यहाँ पे आपको बताना है, चेक ट्रंकेशन सिस्टम के बारे में आपको बताना है। हाँ जी बताइए, हाँ जी बताओ। पहला ऑप्शन बोलता है, कहता है to, to reduce the flow of cheque in circulation, कहता है चेक के, अ, फ्लो को रिड्यूस करना है by replacing cheque with digital financial transaction. मतलब कि आप चेक की जगह पे क्या करो बच्चे, आप डिजिटल फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन जो है उसको आप स्टार्ट कर दो, चेक आप रिप्लेस कर दो। दूसरा कहता है to discontinue the flow of physical cheque, कहता है कि जैसे हम फिजिकल चेक दे के आते हैं ना, लिख कर भर के फिर दे के आते हैं, ठीक है, उस फिजिकल चेक की बात कर रहे हैं यहाँ पे। कहता है to discontinue the flow of physical cheque in the clearing process by the transferring an electronic image of the cheque with essential MICR data. आप क्या करो, उस चेक को आप क्या कर लो यहाँ पे, उसको इलेक्ट्रॉनिक इमेज में उसको, उसको आप ट्रांसफर कीजिए, ठीक है, in case of physical cheque. अच्छा, फिर थर्ड स्टेटमेंट में कहता है, थर्ड स्टेटमेंट में कहता है, कहता है to establish an electronic database, कहता है आप इलेक्ट्रॉनिक डेटाबेस को सेट कीजिए that help in the suspension of the circulation of these checks that do not have the correct vital detail, जिसके ऊपर डिटेल आपने अच्छे से फिल नहीं की हुई है, वाइटल डिटेल जो भी इंपॉर्टेंट डिटेल है वो वहाँ पे नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट डी है to build the capacity to build, uh, to enable inter bank payment online and facilitate corporate customer payment, ठीक है। To build capacity to enable inter bank payments online and facilitate corporate customer payment, ये हमारी फोर्थ स्टेटमेंट है। अब आपको हमें करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे बतानी है। हाँ जी बताइए। तो इसकी जो करेक्ट स्टेटमेंट बनती है ना बच्चे, that is our B, B option देखिए यहाँ पे, to discontinue the flow of physical cheque, मतलब कि आप जो है ना वो फिजिकल चेक मत दो क्लियर करवाने के लिए, ठीक है। In the clearing process by transferring an electronic image, आप क्या करो उसकी इलेक्ट्रॉनिक इमेज कीजिए जिसके ऊपर क्या होता है कुछ इस तरीके से एम आई एस आर जो उसके ऊपर डेटा होना ही चाहिए, जो इसेंशियल है उसके ऊपर होना चाहिए, ठीक है। आप फिजिकल चेक को आप क्या कर सकते हो, क्लियरिंग प्रोसेस में आप उसको डिसकंटिन्यू कर सकते हो by transferring an electronic image of cheque with the essential M I C R data. जो भी आपकी बेसिक उसमें रिक्वायरमेंट है, जो भी उसके अंदर डेटा रिक्वायर है चेक क्लियर करने के लिए, बस वो होना चाहिए, उसको आप इलेक्ट्रॉनिक इमेज की फॉर्म में ट्रांसफर कर सकते हैं in case of your physical cheque. Clear आपको ये बात, ठीक है। तो correct option is our B, ठीक है बच्चे। तो 46 नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए बच्चे। सारे क्वेश्चन बैंकिंग सेक्टर से भर भर के क्वेश्चन हैं, पूरे बैंकिंग सेक्टर से पूछे हुए हैं। हाँ जी पूछिए क्वेश्चन पढ़िए बच्चे। कहता है which out of the following is the largest network, largest network पूछा उसने of shared ATM in India run by the National Payment Corporation of India. कहता है National Payment Corporation of India आपको पता है कितने सारे एटीएम्स रन करता है हमारे इंडिया के अंदर, ठीक है। ज़्यादातर जो लार्जेस्ट जो नेटवर्क है हमारे एटीएम का उनको रन किया जाता है स्टूडेंट, ये बात आपको याद रखना, स्टेटमेंट ही अपने आप, आप में एक आंसर है बच्चे।
Run by the National Payment Corporation of India. तो आपको बताना है यहाँ पे which of the following out of the following is the largest network of shared ATM in India run by National Payment Corporation of India. अब आप मुझे बताइए इनमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। ठीक है, लार्जेस्ट नेटवर्क बता, बताया इसने शेयर्ड एटीएम का, ठीक है, जिसको रन करता है National Payment Corporation of India, तो that is our National Financial Switch, National Financial Switch. ठीक है जी, क्लियर आपको ये बात? ठीक है, ओके। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था वैसे तो, ठीक है, ओके, ठीक है जी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे स्टूडेंट हम हमारे नेक्स्ट सेशन के अंदर, ठीक है, ओके, ठीक है जी। तो इसी के साथ स्टूडेंट हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है for the punjab civil services, ठीक है, जिसके अंदर ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड अवेलेबल हैं स्टूडेंट्स क्लासेस के। ऑफलाइन की जो क्लासेस हैं वो हमारी शाम के टाइम के टाइम में है, हमारी फाइव टू सेवन हमारी जीएस की क्लास चलती है, and before that two to four जो है हमारी CSAT की क्लास चलती है, और स्टूडेंट इसी के अंदर हमारी वीकली करंट अफेयर की क्लास भी चलती है। तो स्टूडेंट आप ऑफलाइन सेंटर में भी आ सकते हैं जो मोहाली के अंदर है, और आप ऑनलाइन भी ज्वाइन कर सकते हैं abhipedia dot abhimanyu dot com पे जाके आप जो है वो पीसीएस का कोर्स परचेज़ कर सकते हैं। ठीक है, ये हमारे लाइव बैच चलते हैं। और इवन स्टूडेंट अगर आप लाइव क्लास नहीं ज्वाइन कर पाते किसी रीज़न की वजह से, आपको कोई काम है या आपकी एग्ज़ाम है या आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, ठीक है, तो कई बार होता है पर्सन क्लास मिस कर जाता है, बट आपको रिकॉर्डिंग रिकॉर्डेड क्लासेस जो हैं वो अवेलेबल अवेलेबल रहती हैं, तो आप उनको देख सकते हैं। ठीक है जी, इसके अंदर स्टूडेंट आपको टेस्ट सीरीज़ भी मिलती है, ठीक है, आप जो है आप वीकली टेस्ट भी आप अटेम्प्ट करते हैं, प्लस आप जो है वो आपको डेली बेसिस पे जो पोर्टल के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं उनको भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है जी, तो आप ज्वाइन कीजिए इस बैच को, ठीक है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इवन स्टूडेंट अगर आपको कोई भी डाउट है, ठीक है, आपने पहले से ही पढ़ रखा है, आपको किसी पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट में आपको प्रॉब्लम आ रही है, किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक में आ रही है, तो भी स्टूडेंट आपको नीचे दिए गए सपोर्ट नंबर पे आप कॉल करके इवन आप वो भी क्लियर कर सकते हैं। इवन आप किसी भी फैकल्टी के साथ बात भी कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, कोई भी अगर डाउट है टाइम मैनेजमेंट से रिलेटेड, शेड्यूल से रिलेटेड, गाइडेंस से रिलेटेड, आपको मेंटोर चाहिए, ठीक है, मेंटरशिप चाहिए आपको, ठीक है, सो that आप अपनी स्टडी को स्मूथली you know एक कंसिस्टेंटली आप उसको you know कर पाओ, ठीक है, उसको आप वो आपको ड्यूएबल लगे, ठीक है, विद टाइम मैनेजमेंट, ठीक है, तो उसके लिए भी स्टूडेंट आप इवन हमारे से कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है जी, ओके ओके स्टूडेंट, तो इसी के साथ मैं ये सेशन यहाँ पे ओवर कर रही हूँ। Thank you, thank you so much, have a nice day.